पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
Bihar जिसको लेकर के कई तरह की चर्चाएँ होती हैं और Bihar को लेकर के ये कहा जाता है कि Bihar एक ऐसा राज्य है जहाँ बाढ़ और सुखाड़ दोनों साथ साथ लोगों को परेशान करते हैं। एक तरफ जहाँ आपने देखा होगा कि किस तरह से इस बाढ़ की विभीषिका में लोग अपना सब कुछ खोते जा रहे हैं, तो वहीं आपको बता दें कि बाढ़ में लगातार गांव के गांव डूबते जा रहे हैं। Bihar में डूबे गांव और घोर बदइंतजामी से लोग भूखे पेट सोने के लिए मजबूर हैं, तो वहीं लोगों के जान माल भी लगातार तबाह हो रहे हैं। तबाही का ऐसा मंजर Bihar में बाढ़ का कहर देख करके ऐसा लग रहा है कि सरकार और सारा तंत्र मंत्र फेल है। आपको बता दें कि लोगों के पास न तो खाने के लिए है और न रहने के लिए है। इसमें अगर आपको बता दें कि लोगों का सारा जमा पूंजी समाप्त हो जाता है, बाढ़ के कहर में डूब जाता है, तो ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं कि लोगों की स्थिति क्या होगी। Bihar में बाढ़ के दर्द को बयां करने के लिए लोगों के पास अब जुबान भी नहीं रह गई है। वहीं आपको बताएं कि सरकार और सरकारी तंत्र लगातार एलियर लूट करके ये पता लगाने की कोशिश कर रहा है कि बाढ़ से कितना तबाही मची है। आपको बताया हमने कि पहले ही साठ वर्षों के बाद इस तरह का कोई त्रासदी आया है जिसमें लोग पूरी तरह से तबाह हैं और अभी राहत मिलने की कोई संभावना दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रही है। अनाज बिक गए हैं, लोगों के पेट भूखे हैं, जंगल में गुजारा करने के लिए लोग मजबूर हैं। इसके साथ साथ बीमारी महामारी तो साथ में चल ही रही है। बाढ़ की त्रासदी झेल रहे Bihar को अभी राहत नहीं मिलने वाली है। नेपाल एक बार फिर से पानी छोड़ने के लिए मजबूर है। आपको बताएं कि इस सारी स्थितियों को देखते हुए एक तरफ Bihar और दूसरी तरफ केंद्र की सरकार को लेकर के कई तरह की बातें कही जा रही है। यहाँ तक कि सरकारी तंत्र और सरकार में बैठे लोग ये बता रहे हैं कि केंद्र पूरी तरह से मॉनिटर की कर रहा है और बाढ़ में फंसे लोगों को उनको बचाने के लिए और विभिन्न तरह से उनको सुविधा पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये कितना है और कितना कामयाब हो रहा है ये तस्वीरों को देख करके आपको अंदाज़ा लग जाएगा। बाढ़ से बदहाल, बर्बाद और व्यथित Bihar darbhanga से सहरसा तक नए इलाकों में फैलने लगा है पानी। कोसी और गंडक का कहर और तेज होने लगा है। आपको बता दें कि Bihar में डूबने से दर्जन भर से ज़्यादा अधिक लोगों की मौत हो गई है। ये आंकड़े वो हैं जो सरकारी तंत्र से मिले हैं, लेकिन आपको बता दें कि इसके अलावे भी बहुत सारे आंकड़े हैं। Bihar बंगाल समेत चौदह बाढ़ प्रभावित राज्यों को केंद्र ने पाँच हज़ार आठ सौ अंठावन करोड़ रुपए तो दिए हैं, लेकिन क्या ये काफ़ी हैं? Bihar में भयावह हुआ नज़ारा, कई बांध टूटे हैं, घरों में पानी घुस गया है और नए नए इलाके रोज़ प्रभावित हो रहे हैं। Bihar में बाढ़ के बीच वायुसेना ने संभाला है मोर्चा, हेलीकॉप्टर से फूड पैकेट्स पहुंचाने का काम किया जा रहा है। इसी बीच आपको बता दें कि लगातार ये खबरें भी आ रही है कि नेपाल से पानी छोड़े जाने के बाद Bihar में बाढ़ की स्थिति पूरी तरह से भयावह होती चली जा रही है। इसके साथ साथ आपको बता दें कि और कई ऐसी बातें हैं जिसको लेकर के इस बदहाल स्थिति से निपटने के लिए, कोसी और गंडक के कहर से निपटने के लिए कोई भी दूर दूर तक रास्ता नज़र नहीं आ रहा है। कहा तो ये जा रहा है कि Bihar के कुल अड़तीस ज़िले में से पिछले दो दिनों में आधे ज़िले यानी 16 लाख लोग बाढ़ के पानी से जंग लड़ रहे हैं। सब कुछ डूब गया है, न खाने का ठिकाना है, न पीने का पानी है। जो बीमार हैं वो दवा के लिए तरस रहे हैं, तो बच्चे, बुजुर्ग, महिलाएं, क्या इंसान, मवेशी और सब बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। नेपाल ने भारी बारिश के कारण जो पानी छोड़ा है उससे Bihar में तबाही का मंजर देखने को मिल रहा है। 24 घंटे में darbhanga से लेकर सहरसा जैसे नए इलाकों में बाढ़ का पानी फैलता जा रहा है। उन्नीस जिलों में से 12 लाख से ज़्यादा लोग प्रभावित हुए हैं और छिहत्तर प्रखंडों के तीन सौ अड़सठ पंचायतों में बाढ़ का पानी फैल चुका है। यहाँ आम लोगों का जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है। अड़तीस जिलों में जिस तरह से हमने आपको बताया कि 16 लाख से ज़्यादा लोग प्रभावित हुए हैं, एसडीआरएफ की टीम की कहें या अन्य जो निजी संस्थाएं हैं वो प्रयास कर रही हैं, लेकिन अभी तक लोगों तक जो राहत चाहिए, जो सुविधा चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है। तटबंधों के टूटने से लगातार बाढ़ का पानी नए नए इलाकों में जा रहा है और इसको देख करके, इसका मंजर देख करके आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह की त्रासदी हो रही है। सरकार कैसे निपटेगी, एक बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double.